And welcome to Testbook super coaching. हाल ही में सीडब्ल्यूसी यानी सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन ने वेरियस पोस्ट लिए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन रिलीज किया है और इसके जो रजिस्ट्रेशन है वो भी स्टार्ट हो चुके हैं। और आज मैं आपको रजिस्ट्रेशन करने का स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस इस सेशन इस वीडियो में बताने वाला हूं। सबसे पहले जितने लोग यहां पर हमें सेशन में देखना शुरू कर चुके हैं, सेशन को देखना शुरू कर चुके हैं, वो एक बार वीडियो को शेयर जरूर कर दें ताकि आपके बाकी साथियों तक ये सेशन, ये वीडियो पहुंच सके और उनको भी पूरी जानकारी मिल सके। आइए शुरू करते हैं। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पर आपको जाना है, C W C E portal dot com। ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है, ऑफिशियल लिंक है, इसको आप फॉलो कर सकते हैं अप्लाई करने के लिए। इस पेज को जब ओपन करेंगे तो इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो इस तरह का पेज ओपन होगा और ये आपका रहा career at the rate C W C direct recruitment 2023। इस पर क्लिक करिए, ये पेज ओपन हो जाएगा। अब इसमें देखिए यहाँ पर ये तो नोटिफिकेशन आप पढ़ लीजिए एक बार, एडवर्टीजमेंट है इसको पढ़ लीजिए। 24 तारीख से लेके आप 24 सितंबर तक इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये लिखा हुआ है click here to apply online advertisement number 2023 1, इस पर क्लिक करिए, ये पेज ओपन हो गया। जाना पहचाना सा पेज है, आईपीएस का पेज है। यहाँ पर आपको अप्लाई करना है। 26 अगस्त से लेकर 24 सितंबर तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड यूजर हैं तो अपना यूजर नेम, पासवर्ड और सिक्योरिटी कोड बॉक्स में डालिए और सबमिट पर क्लिक करिए, ठीक है। उसके बाद अगर आप नए यूजर हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और ये लिखा हुआ है click here for new registration, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद ये पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना फर्स्ट नेम डालना है, उसको कंफर्म करना है, मिडिल नेम डालना है, उसको कंफर्म करना है, लास्ट नेम डालना है, उसको कंफर्म करना है और आपका फुल नेम जो है वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ जाएगा। आप जो अपना नाम डाल रहे हैं वो आपके जो आईडी में डॉक्यूमेंट्स हैं उनके अनुसार होना चाहिए। जो नाम आपका डॉक्यूमेंट्स में दिया हुआ है वही नाम यहाँ पर आपका होना चाहिए। क्लियर है? फिर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, उसको कंफर्म करना है। अल्टरनेटिव अगर आपके पास कोई मोबाइल नंबर है तो वो यहाँ पर इंटर करिए। फिर अपनी ईमेल आईडी डालिए, उसके बाद आपको ईमेल आईडी कंफर्म करना है, सिक्योरिटी कोड आपको बॉक्स में डालना है और फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। Mobile number, email ID enter करते समय बहुत सावधानी रखिएगा। फ्यूचर में आपका एक छोटे छोटा जो कम्युनिकेशन है वो इसी मोबाइल नंबर, इसी ईमेल आईडी पर किया जाएगा, तो इसमें कोई भी गलती मत कीजिएगा, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको एक यूजर नेम और पासवर्ड यहाँ पर मिल गया है, क्लियर है। फिर आपको क्या करना है, अपनी स्कैन फोटो और सिग्नेचर जो है वो यहाँ पर अपलोड करने हैं। फोटो सिग्नेचर जो है वो यहाँ पर आपको अपलोड करने हैं। फोटो सिग्नेचर का जो फॉर्मेट है उसमें अपलोड करिए। ये I confirm ये डिक्लेरेशन है, इस पर टिक करिए। फिर नेक्स्ट पर क्लिक करिए। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपका ये जो एक पेज ओपन हुआ है, सबसे पहले आप बताइए किस अप्लाई कर, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ऑब्वियस सी बात है। फिर पोस्ट सेलेक्ट करिए, जैसे मैंने करिए जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट, पोस्ट का कोड है जीरो फाइव, क्लियर है। फिर कैटेगरी पे आइए, unreserved, OBC, ST, SC, WS, जिस कैटेगरी से आप आते हैं उस कैटेगरी को सिलेक्ट कर लीजिए। अप्लाइड अंडर विच कैटेगरी, आप किस कैटेगरी से अप्लाई करने वाले हैं, अनरिजर्व, ओबीसी, एसटी, एससी, डब्ल्यूएस, जिस कैटेगरी से आप आते हैं उस कैटेगरी को सिलेक्ट करिए। Are you a person with benchmark disability of 40% above, अगर आप 40% या उससे ऊपर के पर्सन हैं तो यहाँ पर बेंचमार्क डिसेबिलिटी वाले पर्सन है तो यस कर दीजिए, वरना नो कर दीजिए। यस करते हैं डिसेबिलिटी का टाइप और सब टाइप आपको बताना है। फिर are you suffering from cerebral palsy and your writing speed is affected, क्या आप सेरिब्रल पाल्सी से सफर कर रहे हो, आपकी राइटिंग स्पीड जो है वो अफेक्टेड है, यस या नो में आंसर कीजिए। If yes, do you need compensatory time at the time of examination, yes या नो में जो है वो आंसर करना है। Whether your dominant hand is affected, क्या आप जिस हाथ से लिखते हैं डोमिनेंट हैंड जो है वो अफेक्टेड है, यस या नो में आप आंसर करिए। If yes, do you need compensatory time at the time of examination, ये भी आपको यस या नो बताना है। Do you intend to use the service of scribe, scribe की सर्विस यूज करनी है, यस या नो में आंसर कीजिए। ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस आपको स्क्राइब से रिलेटेड जो है यहाँ पर जवाब उनके देने हैं। Do you need scribe from Central Warehousing Corporation, yes या नो में आंसर करिए। <coughs> Religion to which you belong, आप किस रिलीजन से, किस धर्म से बिलोंग करते हैं, <coughs> सॉरी, वो आपको यहां पर बताना है। Whether you belongs to religious minority community, क्या आप रिलीजियस माइनॉरिटी कम्युनिटी से आते हैं, यस या नो में आपको आंसर करना है। Are you a child family member of those who died in 1984 riots, ये भी आपको यस या नो में आंसर करना है। Are you an ex serviceman, क्या आप एक्स सर्विसमैन है, ये भी आपको यस या नो में ही आंसर करना है। उसके बाद period of service rendered in defence service as an ex serviceman in months, ये भी आपको यस या नो में आंसर करना है। Are you departmental candidate of Central Warehousing Corporation, yes या नो में आंसर कीजिए। ठीक है, if yes employee ID जो है वो आपको यहाँ पर बतानी है। फिर do you have at least 5 year of service left as on the last date of application, yes या नो में आंसर करना है। नेशनलिटी आपको अपनी बतानी है यहाँ पर। फिर आप किस स्टेट में अपना एग्जाम सेंटर चाहते हैं वो आप बताइए। उसके बाद एग्जाम सेंटर आप बताइए यहाँ पर। फिर अपनी डेट ऑफ बर्थ डालिए, डेट मंथ और ईयर के फॉर्मेट में, और आपकी जो एज है 24 सितंबर को यहाँ पर ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगी। फिर आपको अपना जेंडर बताना है। फिर आपको do you have twin brother sister, इसका जवाब देना है कि आपका कोई जुड़वा भाई या बहन है, यस या नो में आपको आंसर करना है। अगर है तो उनका जेंडर बताइए, उनका नाम बताइए। फिर आपको अपना मैरिटल स्टेटस बताना है, अपने फादर का नाम बताना है, अपने मदर का नाम बताना है। फिर आपको एड्रेस डालना है यहाँ पर करस्पॉन्डेंस का, house number, street, district, state, pin code, ये सब कुछ आपको डालना है। फिर आपको अपना परमानेंट एड्रेस डालना है। आपका करस्पॉन्डेंस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो एक ऑप्शन आ रहा है same as address for correspondence, इस पर टिक कर दीजिए। दोनों एड्रेस आपके एक जैसे फिल हो जाएंगे। बारह सौ पचास रुपए का अमाउंट जो है ये शो हो रहा है जो आपको पे करना है। डिटेल्स को वैलिडेट करिए, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करिए। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद अब आपको क्वालिफिकेशन की डिटेल्स डालनी है। क्वालिफिकेशन की डिटेल्स जो है उसके लिए कट ऑफ डेट जो है वो आपकी चौबीस सितंबर दो हजार तेईस है, यानी चौबीस सितंबर दो हजार तेईस को जो आपकी क्वालिफिकेशन होगी वही आपकी फाइनल क्वालिफिकेशन मानी जाएगी। जैसे ग्रेजुएशन डिग्री आपने किसने ली है, जैसे मैंने एग्रीकल्चर ली है, ये आपको बता दीजिए। ठीक है, डेट ऑफ पासिंग बताइए, कब आपने पास किया, क्या परसेंटेज थी और क्या क्लास था, वो आपको बताना है। उसके अलावा कोई अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो वो जानकारी दीजिए, पोस्ट ग्रेजुएशन, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन और कोई क्वालिफिकेशन आपके पास है तो उसकी जानकारी दे दीजिए। ठीक है, do you have working knowledge of computer, क्या आपके पास कंप्यूटर वर्किंग नॉलेज है, यस या नो में आपको आंसर करना है।
उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक्सपीरियंस बताना है, पोस्ट क्वालिफिकेशन, ठीक है, एम्प्लॉयर का नाम बताइए, डेजिग्नेशन बताइए, कब से कब तक जो है आप कार्यरत थे वो बताइए, नेचर ऑफ ड्यूटी बताइए, रीजन ऑफ लीविंग बताइए और कितना एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर आपको बताना है। क्लियर है। फिर आपको लैंग्वेज कौन कौन सी आती है, हिंदी और इंग्लिश जैसे मैंने बताया है मुझे आती है, पढ़नी भी आती है, लिखनी भी आती है, बोलनी भी आती है। ऐसी आपको जो लैंग्वेज आती है वो यहाँ पर आप बता दीजिए। फिर अपनी डिटेल्स को जो है वैलिडेट कर दीजिए और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करिए। सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपके फॉर्म का प्रीव्यू आ जाएगा। स्क्रॉल करके यहाँ पर जो है आपको नीचे आना है, ये डिक्लेरेशन है, इसको रीड करिए, I agree पर टिक करिए। उसके बाद कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करिए। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद एक नए पेज पर आप आएंगे। यहाँ पर आपको लेफ्ट थंब इंप्रेशन यानी उल्टे हाथ का जो आपका अंगूठा है उसका थंब इंप्रेशन यहाँ पर लगाना है, हैंड रिटन डिक्लेरेशन अपलोड करना है, सिक्योरिटी कोड बॉक्स में डालना है, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। फिर देखिए बारह सौ पचास रुपए की फीस आपको पेमेंट करनी है, सिक्योरिटी कोड बॉक्स में डालिए, सबमिट पर क्लिक करिए, पेमेंट पेज पर आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर आप जैसे चाहे पेमेंट कर सकते हैं, credit card, debit card, net banking, wallet, cash card, QR, UPI, जैसे चाहे आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंप्लीट कीजिए, पेमेंट कंप्लीट होते ही आपका रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट हो जाएगा और ये आपका सिंपल सा स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस रहेगा अप्लाई करने का। क्लियर है? तो ये आपका पूरा प्रोसेस है सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन में अप्लाई करने का, जो पोस्ट निकली हुई है उनके लिए, जिसके रजिस्ट्रेशन जो है आपके ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं और चौबीस तारीख जो है चौबीस सितंबर लास्ट डेट है अप्लाई करने की। तो अप्लाई करने का प्रोसेस जान लिया, लेकिन जो आने वाले एग्जाम्स उनकी तैयारी कैसे करनी है।